हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप ठीक होंगे। और आज का वीडियो जो बनने जा रहा है तुलसी जी के पौधे के ऊपर कि हमें तुलसी जी का पौधा किस दिन और कब हमें लगाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखना, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है, कार्तिक महीना चल रहा है और हिंदू धर्म में कार्तिक के महीने का बहुत ही महत्व होता है। हिंदू धर्म में कार्तिक मास का बहुत विशेष महत्व है। इस मास में श्री विष्णु जी के साथ तुलसी माता जी की पूजा और अर्चना की जाती है। कार्तिक का महीना शरद पूर्णिमा से ही शुरू हो जाता है और मान्यता है कि जो मनुष्य कार्तिक मास में व्रत तप करता है उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। और अब बात आती है कि हमें तुलसा जी का पौधा घर में कब लगाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, हमें तुलसी जी का पौधा घर में तुलसा माता जी का जन्म दिवस वाले दिन लगाना चाहिए, जो कि काफ़ी शुभ माना जाता है। तो तुलसा जी का जो जन्म दिवस है वह है 25 दिसंबर को। 25 दिसंबर को हम सभी तुलसा जी का जन्म दिवस के रूप में मनाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके अलावा आप कार्तिक पूर्णिमा के दिन भी तुलसी जी लगा सकते हैं। आप कार्तिक पूर्णिमा को अपने घर में तुलसी जी का पौधा लगा सकते हैं। और इसके अलावा सावन मास में आप जब भी सावन का महीना चल रहा होता है उस दिन, उस पे तो आप पूरे महीने में आप किसी भी दिन यानी इतवार को छोड़कर, एक एकादशी तिथि को छोड़कर आप तुलसी जी का पौधा अपने घर में लगा सकते हैं। इसके अलावा हिंदू मान्यता में, हिंदू धर्म में बारह संक्रांति पड़ती हैं। तो बारह संक्रांति पर आप किसी भी संक्रांति पे आप तुलसी जी का पौधा लगा सकते हैं। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को पवित्र और पूजनीय माना गया है। कहा जाता है कि इसमें माता लक्ष्मी का वास होता है। यही वजह है कि लगभग हर हिंदू घर में तुलसी के पौधे की सुबह शाम पूजा की जाती है और सुबह के समय में तुलसी के पौधे में जल चढ़ाकर उनकी परिक्रमा की जाती है। तो शाम के समय में लोग पौधे के सामने दीपक जलाकर सुख शांति की कामना करते हैं। लेकिन अक्सर आपने देखा और सुना होगा कि रविवार और एकादशी के दिन तुलसा जी में जल नहीं चढ़ाना चाहिए। क्यों? इसका क्या कारण है? इसका कारण है कि रविवार के दिन तुलसी माता विष्णु भगवान जी के लिए निर्जला उपवास रखती हैं। तो अगर हम उसमें जल चढ़ाएंगे, तुलसी माता में अगर हम जल चढ़ाते हैं तुलसी के पौधे में, तो उनका व्रत टूट जाएगा। तो इसीलिए हमें रविवार के दिन तुलसा जी में जल नहीं चढ़ाना चाहिए। और इसके अलावा हमें एकादशी के दिन भी तुलसा जी में जल नहीं चढ़ाना चाहिए। और इसके पीछे की वजह है माँ तुलसी का विवाह। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार कार्तिक मास की एकादशी के दिन माँ तुलसी की भगवान विष्णु के पत्थर स्वरूप शालिग्राम से विवाह हुआ था, जिसके बाद से तुलसी जी रविवार के साथ एकादशी को भी निर्जला व्रत रखती हैं। ऐसे में इन दोनों दिन अगर आप माँ तुलसी जी को जल चढ़ाते हैं या उन्हें छूते हैं तो उनका व्रत टूट जाता है और आपको उनके क्रोध को झेलना पड़ सकता है। तो ऐसे में भूलकर भी इन दोनों दिन माँ को जल ना चढ़ाएँ और ना ही उनकी पत्तियों को तोड़ें। और हाँ फ्रेंड्स, आपने अक्सर देखा होगा कि तुलसा जी का पौधा कभी-कभी सूख जाता है या उसकी पत्तियाँ पीली पड़ जाती हैं। इसका कई कारण होते हैं। सबसे पहले तो आप तुलसा के पौधे को ऐसी जगह रखें जहाँ पर उसे धूप भी मिलती रहे। अगर आपके पौधे को प्रॉपर धूप नहीं मिलेगी तो उसमें काले काले कीड़े लग जाते हैं, जो कि आपके तुलसा के पौधों की जो पत्तियाँ उनको धीरे धीरे चट कर देते हैं, यानी कि आपके तुलसा को पूरी तरह ख़त्म कर देते हैं। दूसरा, आप अपनी तुलसा में जितना हो सके कम से कम जल अर्पण करें, यानी कि आपको केवल तुलसा में उतना ही जल देना है जिससे केवल उसकी मिट्टी गीली हो। ज़्यादा तुलसा में जल देने से भी उसकी जड़ें गल जाती है, जिससे आपका पौधा धीरे धीरे सूख जाता है। आप अगर आप अपने तुलसा में जल अर्पण करते, एक लोटा जल देते तो उसमें थोड़ा जल तुलसा जी को दे दीजिए और जो बचा कुचा जल है वह किसी और गमले में सूर्य देव को अर्पण कर दें। तीसरा, हमें तुलसा जी को, तुलसा के पौधे को हमें ज़्यादा गर्मी वो ज़्यादा सर्दी से भी हमें बचाना है। हमें तुलसा के पौधे को ऐसी जगह रखना है जहाँ पर केवल इसे दो से तीन घंटे की ही धूप मिले। अगर ये पूरा दिन धूप में रहेगा तो ये पौधा पीले पड़ने लग जाएगा, आपका तुलसा जी का पौधा खराब होने लग जाएगा। इसके अलावा हमें इसे सर्दियों में पड़ने वाली ओस से भी हमें इसे बचाना है, यानी कि हमें ज़्यादा सर्दी से भी अपने पौधे को, अपने तुलसा जी को बचाना है। इसके लिए हमें एक स्वच्छ कपड़ा, बिल्कुल साफ कपड़े को इसे ढक लेना चाहिए। इसके लिए आप लाल रंग का कपड़ा या पीले रंग का कपड़ा भी आप ले सकते हैं, जिससे अगर ओस पड़ेगी तो वो उस कपड़े पे ही पड़ेगी, जिससे आपका तुलसा का पौधा बच जाएगा। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपका तुलसा जी का पौधा छत के नीचे है, किसी छाया के नीचे है, तो फिर तो उस पर कपड़ा ढकने की ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि वहाँ पर उसे ओस लगेगी ही नहीं। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपके तुलसा जी में काले रंग के कीड़े हो गए हैं, छोटे छोटे कीड़े उसमें लग गए हैं, तो इन कीड़ों को ख़त्म करने के लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है तुलसा जी के ऊपर, तो आपको उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप उस लिंक पर जा कर के उस वीडियो को देख सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को ज़रूर देखना। देखिए फ्रेंड्स, तुलसा जी तो सारी ही अच्छी है, जिसे भी आप घर में लगाएं सभी अच्छी हैं, लेकिन सनातन धर्म में रामा तुलसी और श्यामा तुलसी को शुभ माना जाता है। लेकिन वास्तुशास्त्र के मुताबिक घर में रामा तुलसी लगाना सर्वोत्तम माना गया है। रामा तुलसी घर में सुख, समृद्धि और सकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करती है।
और फ्रेंड्स, जब भी आप अपने घर में तुलसा जी का पौधा लगाएँ तो कोशिश करें कि गमला जो हो वो मिट्टी का हो या पत्थर का हो, लेकिन प्लास्टिक का गमले को ना लगाएँ। प्लास्टिक के गमले में तुलसी जी के पौधे को ना लगाएँ। तो देखिए फ्रेंड्स, कार्तिक का महीना चल रहा है और कार्तिक का महीना काफ़ी शुभ महीना माना जाता है। तो फ्रेंड्स, बस यही कामना करती हूँ कि आप सभी के घर में सुख समृद्धि तुलसी माता लेकर के आए, तुलसी माता सभी की मनोकामनाएं पूर्ण करे। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।